Hello students, welcome to studynatic. यहाँ पर class11 की अकाउंटिंग पढ़ा रही हूँ मैं, जिसमें मैं accountingequation का एक क्वेश्चन जो मुझे एक बच्चे ने रिक्वेस्ट किया था, जिसे मैंने मेरे प्रीवियस वीडियो में छोड़ दिया था, मुझे लगा था कि वो इजी है, बच्चे आसानी से कर लेंगे, लेकिन उन्हें दिक्कत हो रही थी। तो आज का मेरा ये वीडियो वही क्वेश्चन सॉल्व कराने के लिए है। वो क्वेश्चन है accountingequation का क्वेश्चन नंबर 9। तो स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। कोई भी डाउट होता है तो बिल्कुल मुझसे पूछिए, कोशिश करूँगी कि आपके डाउट्स को सॉल्व कर सकूँ। चलिए तो देखिए, जैसा कि हम जानते हैं कि एक accountingequation होती है assets equal liability plus capital, ठीक है ना। जितनी भी एसेट्स होती हैं वो लाइबिलिटी और कैपिटल के इक्वल होती हैं। अब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर जो 9 है उसमें कुछ ट्रांजैक्शंस दिए हैं, जैसे स्टार्टेड बिजनेस विथ कैश, ठीक है। कैश से बिजनेस जब हम स्टार्ट करते हैं तो जो एसेट्स होती है वो हमारी कैश होती है और वो हमारी इंक्रीज हो जाती है। तो 1,20,000 की हमारी कैश इंक्रीज़ हो गई। साथ ही साथ ये जो 1,20,000 है ये हमारी लाइबिलिटी बन जाती है बिजनेस की, कि बिजनेसमैन ने उसमें कैपिटल लगाई है बिजनेस में, तो उसे हमें वापस लौटाना है। तो हम यहाँ पर भी 1,20,000 रुपये लिख देते हैं। उसके बाद इसे एंड करने के लिए यहाँ पर इसे क्लोज करते हैं और 1,20,000 और यहाँ पर भी 1,20,000 रुपये लिख देंगे, ठीक है ना। नेक्स्ट वाला क्या ट्रांजेक्शन दिया है, ये फर्स्ट था। सेकंड वाले में दिया है परचेज्ड गुड्स, हमने गुड्स को परचेज किया, कितने का गुड्स परचेज किया, 10,000 का, तो 10,000 तो हमारी कैश कम हो गई, कम हो गई ना। जो गुड्स होता है जब वो हमारे पास आता है तो हमारी एसेट्स इंक्रीज हो जाती है। तो यहाँ पर मैं स्टॉक को एसेट साइड ही लिख दूंगी, क्यों, क्योंकि कैश भी हमारा एसेट है, स्टॉक भी हमारा एसेट है। लेकिन क्या हुआ, ये 10,000 का जो हमने स्टॉक या गुड्स खरीदा तो उससे हमारे पास कैश चली गई, कैश चली गई तो मैं यहाँ पर 1,10,000 लिख दूंगी, माइनस कर दूंगी ये 10,000 को, ठीक है ना। और यहाँ पर स्टॉक मेरी इंक्रीज हो गई तो यहाँ पर मैं 10,000 को इंक्रीज कर दूंगी, ठीक है ना। इसे जैसा है वैसा ही रहने दूंगी, 1,20,000, ठीक है ना। समझ में आया। नेक्स्ट क्या है, रेंट रिसीव्ड, मुझे रेंट मिला तो मेरे पास क्या हुआ, कैश बढ़ गया, 5,000 रुपये मेरे पास कैश बढ़ गया। जब मेरा कैश बढ़ गया तो यहाँ पर मेरी कैपिटल भी बढ़ गई भैया, तो यहाँ पर कितना हुआ, 1,15,000, ठीक है ना। यहाँ पर हमें बैलेंस लिखना होता है। उसके बाद ये 10,000 ऊपर का जो स्टॉक का है उसे लेकर आएंगे, साथ ही साथ उसे यहाँ पर 1,25,000 लिख देंगे। यहाँ तक तो ठीक है ना। अब नेक्स्ट क्या है, सैलरी आउटस्टैंडिंग। जब भी आउटस्टैंडिंग सैलरी होती है उसे लाइबिलिटी माना जाता है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगी, आउटस्टैंडिंग सैलरी लिख दूंगी दो हज़ार, ठीक है। जब इसे मैं यहाँ पर दो हज़ार प्लस करूँगी तो यहाँ से मेरी जो कैपिटल है वो भी तो कम हो जाएगी ना दो हज़ार की, तो मैं दो हज़ार यहाँ पर माइनस कर दूंगी। तो यहाँ पर क्या होगा, वापस जब मैं नीचे आऊँगी तो एक लाख पंद्रह हज़ार प्लस दस हज़ार इक्वल, यहाँ पर इक्वल लगाते जाइएगा ताकि किसी तरह का कोई कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। इक्वल दो हज़ार प्लस एक लाख तेईस हज़ार, ठीक है ना। आउटस्टैंडिंग सैलरी क्या है, मतलब अभी हमें देना है उस सैलरी को, तो वो हमारी लाइबिलिटी, और जब देंगे तो हमारे पास से पैसा कम हो जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्या है, गुड्स सोल्ड फॉर कैश। देखिए इस वाले ट्रांजैक्शन में क्या है, जो हमने सामान की जो कॉस्टिंग थी वो पाँच हज़ार की थी, लेकिन हमने उसे बेच दिया सात हज़ार में, तो दो हज़ार का हमको फ़ायदा हो गया। कम कीमत का सामान आप जब ज़्यादा में बेचेंगे तो आपको फ़ायदा होगा ना। तो पैसा कितना आया हमारे पास, सात हज़ार आया। गुड्स कितने का हमारे पास से गया, पाँच हज़ार का गया, और हमें प्रॉफिट कितने का हो गया, दो हज़ार का हो गया। तो हम यहाँ पर कैपिटल में दो हज़ार प्लस कर देंगे, यहाँ पर सात हज़ार प्लस कर देंगे, तो यहाँ पर आएगा एक लाख बाईस हज़ार प्लस पाँच हज़ार, क्योंकि जब हमने ऊपर के स्टॉक में से दस हज़ार के स्टॉक में से पाँच हज़ार का सामान बेच दिया तो उसे माइनस करना पड़ेगा। यहाँ पर दो हज़ार, यहाँ पर एक लाख पच्चीस हज़ार, ठीक है ना। नेक्स्ट क्या है, गुड्स डिस्ट्रॉयड बाय फायर। जो गुड्स था वो डिस्ट्रॉय हो गया किससे, फायर से। तो मैं, मैं क्या करूँगी यहाँ पे, पहले तो लिखूंगी गुड्स डिस्ट्रॉयड बाय फायर, ठीक है। कितने का गुड्स चला गया, पाँच हज़ार में से पाँच सौ का गुड्स चला गया। यहाँ मेरी पाँच सौ रुपये की कैपिटल भी कम हो गई क्योंकि मुझे नुकसान हो गया। बस एक लाख बाईस हज़ार प्लस पैंतालीस सौ इक्वल दो हज़ार plus one two four five double zero. तो वही तो हम कह रहे हैं कि जितनी एसेट्स होती है और जितनी लाइबिलिटी होती है वो इक्वल होती है। आप प्लस करके देखिए, देखिए दोनों इक्वल आएंगी। चलिए ठीक है, अब तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये क्वेश्चन बाकी सारे क्वेश्चन थे वैसा ही था। चलिए इसी तरह से कोई भी डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, thank you.